Good afternoon, ओम शान्ती आज बड़ाई बंडर्फुल टॉपिक हम लोगों ने आप तब के लिए रखा है इन नशों से मुक्तिक कैसे मिले बहुत अच्छा गीत अभी चल रहा था जो कह रहा था कि नशा एक सजा है जब नशा आदमी शुरू करता है तो पहले तो मजा आता है लेकिन मजा आते आते कब वो सजा में बदल जाता है पता भी नहीं चलता और उससे सारा जीवन तबा हो जाता है बरबाद हो जाता है चारों तरफ नुकसान ही नुकसान तबाही ही तबाही नशेशे आती है जब लोग शराप पीते हैं, बिड़ी पीते हैं, सिगरेट पीते हैं तो पीकर एक गीत गाते हैं क्या गीत गाते हैं? मुझे पीने का शौक नहीं, पीता हूं गम भुलाने के लिए लेकिन हकीकत ये है, कि गम कम होते नहीं और ही बढ़ जाते हैं और ना केवल हमारे गम बढ़ते हैं, बलकि पूरा परिबार ही गमगीन हो जाता है शुरू में व्यक्ति शराप पीता है, क्यों पीता है? चिंता फिकर को छोड़ने के लिए चिंता जूट जाए, फिकर का चकर समापत हो जाए तो खुशी का ऐसा नशा आदमी को चड़ता है कि उसको फिर नकली नशा करने की जरूरत ही नहीं रहती तो क्यों चिंता होती है, क्यों फिकर होता है, क्यों आदमी नशा करने लगता है कब नशे की शुरुआत हो जाती है, पता भी नहीं चलता, कई कारण बनते हैं, लेकिन एक ऐसी बुराई, जो अनेक बुराईयों को पैदा करती है, देखने में लगता है हम कुछ नहीं कर रहे हैं, थोड़ी देर के लिए मजा कर रहे हैं, आप लोग अनुभवी भी होंगे, जब वैक्ती नशा शुरू करता है, चाहे वो कोई भी बहाना बनाए, चाहे कहे शौक के नाम पे ले रहा हूँ, चाहे दोस्ती की आड में ले रहा हूँ, चाहे मुझे टेंशन हो गई है, मैं बोर हो गया हूँ, उसका कोई बहाना बनाए, कोई भी मजबूरी बताए, ले में नशा करने लग गया, मैं बोर हो रहा था, मैं टेंशन में आ गया था, जिम्मेवारियां मेरे से निभाई दी जा रही थी, कई समस्यां थी घर में, कई बहाने बनाकर हम खुद को ठगते हैं और नशे के शिकार हो जाते हैं, कई लोग अपनी बात दूसरे से शेर नहीं कर पाते कोई जीवन में हम सफर सही नहीं मिलता, तो भी नशे का शिकार हो जाते हैं, किसी का दिल तूट जाए, प्यार में धोखा मिल जाए, तो भी लोग नशे के आदी हो जाते हैं, कईों की फैमिली हिस्ट्री ऐसी होती है, कि घर में सब पीते हैं, तो बच्चे भी सीख माबाप के खुद अच्छे संसकार नहीं हैं, तो बच्चे भी वही बनेंगे, शराबी का बच्चा हो सकता शराबी बन जाए, तो बड़ी बात नहीं है, कई कारण होते हैं, कई बार फिल्मों को हम देखते हैं, वहां भी इसका बड़ा महिमा मंडम किया जाता है, तो लेकिन लगता है हमें दोस्त, वो कहेंगे भई, एक बार पी के तो देख लो, एक बार बीड़ी का कश लगा के देखो कितना मजा है, पस एक छोटा सा पैग लगा लो, इससे तुम नसेड़ी थोड़ी बन जाओ तो, मैं भी तो चार साव से पी रहा हूं, मुझे तो अभी लत लगी थी पोड़ी सी अलकोहल होती है, इसमें इतनी तो खांसी की दुआई में भी होती है, ऐसे ऐसे कहके आपको ब्रहमित करेंगे, आपको गुमरहा करेंगे, और दोस्ती निभाने के चक्र में आप अपने लिए दुश्मन बन जाएंगे, और नशेड के शिकार बन कई लोग फिर और डायलोग सुनाते हैं कहते जी हम शराव इसलिए पीते हैं कि इससे हम देश की प्रोग्रेस में सहयोग देते हैं कहते कैसे सहयोग देते हैं कहते अगर शराव नहीं बिकेगी तो टेक्स नहीं मिलेगा गौर्मेंट को और गॉर्मेंट के पास पैसे नहीं होगे तो डिवेलमेंट नहीं होगे। ऐसे ऐसे तरक देके लोग नशे का शिकार हो जाते हैं। आपको ज़्यादा अनुभव होगा जो करते हैं। हमें तो इतना अनुभव नहीं हैं। लेकिन जब नशे की लत लगती है, कोई भी नशा हो चाहे बीडी हो, सिगरेट हो, तमाकु खाना हो, तमाकु पीना हो हुके के रूप में, चिलम, सुलफा, अफीम, शराब, बीर, गांजा, भांग, इतने नशे हैं। इतने नशे की बात मत पूछो, लेकिन केबल देखने को मिलती है तो तबाही। और आदमी कैसे इनका श की जाएगी, देखो तो सही होता क्या है, एक बार करके देख लो, आपको भी लगेगा कि हां भई, कहीं से आपने देखा, एडवर्टाइजमेंट देखी, कुछ देखा, हां मैं एक बार पान खाके देख लेता, पान स्पारी, मैं क्या होते हैं, जो पाउच मिलते हैं, और इस मुँ में हम क्या-क्या डालते हैं, बीडी पीते रहते हैं, तो लेकिन हम जिगयासा वस्था पता नहीं होता बच्चों को युवा वस्था में, सोचते हैं, एक बार करके देख लेते हैं, अच्छा, आप जिगयासा को शांत करने के लिए दूसरा स्टेप होता है, पहलीती होगी क्योरेश्टी, दूसरा स्टेप है कि हम एक्सपेरिमेंट करना चाहेंगे, एक बार परियोग करके तो देखें क्या मिलता है, और अगर परियोग सफल रहा तब तो ठीक, अगर नहीं रहा सफल, तो थोड़ी देर के लिए आप रुप जाएंगे, लेकिन बा आपको सिखाएंगे, और कई लोग कहेंगे कि ब्रैंडी बदल दे भाई, इसमेनी मजा आ रहा दूसरे ले ले ले, तो हम एक्सपेरिमेंट करते हैं पहले, फिर जब एक्सपेरिमेंट हो जाता है, तो तीसरा स्टेपा तक चस्का लग जाता है, चस्का लगने का मतलब दो-तीन बार आप लोगे, लेकिन धीरे-धीरे आपकी तलब जगने लगेगी, आपको इच्छा होने लगेगी, नहीं, दो-तीन नहीं, चार-पांच बार लो, पांस साक बार लो, और लेते-लेते, कब आप डेली लेने लग जाएंगे, कुछ पता नहीं चलेगा, आपकी र पर आए जाएगी बात, और लास्ट में फिर पूरी की पूरी बोतल, पीके नलीव में पड़े रहेंगे, ये हालत भी हो जाती है, एक बीड़ी पीएंगे, एक हमारे रिष्तेदार थे, वो सिगरेट के उपर सिगरेट जोड के पीके थी, एक खतम नहीं होती थी, दूसरी स्टार्ट कर देते हैं, तो वो हालत हो जाती है, उसे कहते हैं चश्का लगना, और चौती स्टेज है, लत लग गई, एडिक्शन हो गई, आप उसके गुलाम हो गए, छे फुट का आदमी, तीन इंच की बीड़ी या सिगरेट का गुलाम, छे या पांच फुट का इंसान, तीन इंच की बीड़ी का गुलाम, तो गुलाम ही अच्छी लगती है, आजादी अच्छी लगती है, लेकिन गुलाम किसके है, उसके बिना नहीं जिया जा रहा, तुमाग को खाए बिना, और और नहीं हो तो यह सुपारी के इतने पाउच मैंने देखे बाहर पड़े तो ऐसे नशे की लट लग जाती है, और जब लट लग गई, तो उसके बाद फिर पीछे मुर के नहीं देखे, बार बार आपको इच्छा होगी, यह लूम है, यह लूम है, और जब तक वो चीज आपको मिलनी जाएगी, तब तक चैन नहीं पड़ेगा, तब तक आप धीन रहना पड़ेगा, उमर तो मिलेगी नहीं, पतानी कब मौत कब बुलाबा आ जाए, तब बे टाइम मौत हो जाए, पर बादी ही बरबादी है उसके बाद, बड़ा हमने लोगों को देखा है, लोगों के मुँ सड़ते देखे हैं, मुँ के कैंसर देखे हैं, लीवर ख लागया, कोई 55 साल में चला गया, और क्या जीवन उन्होंने नरक बला जिया, बात मत पूर, केबल एक थोड़ी सी गुलामी, एक थोड़ी सी टाइम की सजा, बाकी मजा, बाकी टाइम की केबल, सजा ही सजा है, फिर जब लत लग जाती है तो उसके क्या लक्षन होते हैं, जब नशे की लट लग जाए तो उसके बाद जब तक नशा ना मिले, बेचैनी, परिशानी, दर्द होने लगता है, रहाई नहीं जाता, ये उन सब के लिए मैं सुना रहा हूँ जो नशे करते हैं, और उनके लिए भी सुना रहा हूँ जो नहीं करते हैं, तो कि उन्होंने उ इंपोर्टेंट हैं, हमने पोलियो मुक्त भारत बनाया, लेकिन अगर भारत को फिर से विश्व गुरू बनाना है, अपने परिवार में सुक शान्ती लानी है, तो क्या करना पड़ेगा, नशा तो पहली चीज है, कि वो नशे में फस गए, तो आगे क्या पड़ोगे, और सुक शान्त वात जैसी घ्लोनी हरकतों में भी यूज होता है, हमारे जवान मारे जाते हैं, इसकी बजास, ओई कैसे से, लेकिन हमें पता ही नहीं हैं, हमसोच रहे हैं, हमें फैदा हो रहा है, लेकिन अब इसको छोड़ना है, तो लक्षण की में बात कर रहा था, कि इसका एक लक्षनगी होगा, जिसको एक बार लत लग जाए ना, उसको जीवन की बाकी चीजों से खुशी नहीं मिलेगी, एक समान्या व्यक्ति जिन चीजों से खुश होता है, अच्छा खाना, अच्छा पीना, भूमना, फिरना, दोस्तों से बात करना, मनुरंजन करना, एक्सरसा मिलती है, जब वो नशा करता है, बस उसी बही उसकी नजर रहती है, कि नशा मिल जाए, तो खुश, है तो खुशी, आम आदमी सिंपल खेलने से खुश हो रहा है, आम आदमी होर मना के खुश हो रहा है, लेकिन वो जब तक नशा करना ले, तब तक खुश नहीं होता, उसक मारे मन में ब्रेन में डोपामाइन नाम का एक हार्मोन होता है जब हम खुश होते हैं तो वो रिलीज होता है मस्तिस्क से लेकिन जो नशे करते हैं उनके वो रिलीज ही नहीं होता जब तक नशा ना करें उनको नशा करना पड़ता है तब वो हार्मोन रिलीज होता है और तब वो खुशी की स्टेज तर पहुँच पाते हैं और इसका क्या नुकसान है जब पैसे ना मिले किसी नसेडी को तो वो चोरी भी कर लेगा डाका भी डाल लेगा माडर भी कर सकता किसी का यह हालत हो जाती है घर में रोज मार की अरोज बिबी बच्चों की पिटाई और जो सोश रिस्पोंसिबिलिटीज है और इसकी रिस्पोंसिबिलिटी है वो भी सही डंग से निभाप आएगा या निभाप आएगा नशे का नुकसान मांग लो आप ड्राइवर हैं अब गाड़ी चलाई कितने एक्सिडेंट होते हैं कितने लोगों का जीवन जोखिम में डल जाएगा समाज में होने वाले ज्यादा तरह पराधों के पिछे कोई ना कोई नशा है चाए वो हिसा हो बलातकार हो कोई भी गड़बड हो रही है नशे वाले बैक्ति ही सबसे जाजा करते हैं क्योंकि वो अपनी वुद्धी को सही और गल्थ की परक भूल जाते हैं क्या करना है क्या नहीं करना है और ज्यादा तर बिमारियां जो आज लोगों को लगी हैं कि नंग है हमारी बॉडी में चारों ही डेमेज हो जाते हैं नशों से हमारे फेफडे जिनको लंज कहते हैं हमारा जिगर लिवर जिसे कहते हैं हमारा हार्ट दिल और हमारी किड्नी चारों पर इतना इफेक्ट पड़ता है कि चारों में से पतनी कौन पहले डेमेज हो जाए और आदमी गया की गया आपको पता हो ये हमारा शरीर भगवान की दिव ही बहुत बड़ी नेमत है खुद्रत का बहुत बड़ी गिफ्ट हमें मिली है एक अच्छा हटा कटा शरीर हम सब को जनम से मिलता है इस शरीर को मंदिर भी कहते हैं लेकिन इस मंदिर में हम क्या डाल रहे हैं टेली तमाकू, जर्दा, खैनी पता है क्या क्या गंदी गंदी चीजे हैं उन्गे तो नाम भी नहीं पता जादा करें लेकिन देखता हूँ लोगों को तो तर्स आता है कि मेरे ये भारत के लोग इनके बाप दादा देवी देवता थे इनके भारत महान था कभी अब ये कैसे बन गया भारत महान के बज़ाए कुछ और ही बन रहा है तो तर्स आता है इसलिए हम सोचते हैं कि उन्हें नशे से मुक्त कराएं कि शरीर रुपी गाड़ी में जो डालना है वही डालें पैट्रोड की जगा दूसरा डालेंगे गाड़ी में तो गड़बड हो जाएगी तो इस शरीर इसमें खाने के लिए दुनिया भर की चीज़ें भगवान में दे रखिए इतनी कुदरत की चीज़ें वोब खाये, मिठाईयां खाये ड्राइव प्रूट खाये, प्रूट खाये सबजियां खाये तो चीज़ों की कमी है जो हम उन चीज़ों के पीछे जा रहे हैं जो केबल तवाही लिखती हैं बरबादी लिखती हैं ये एक चीज़ का हम ध्यान रखिए तो ये सारे लक्षन और ये सारे नुकसान किसे होते हैं जो वैक्ती नशा करता है एक अब आपको मैं एक जम्पल देता हूँ एक आदमी मान लो आप में इसे कोई है जो 40 साल से बीडी सिगरेट पीता हो 30 साल बाला है कोई महाराथी कहेंगे नहीं मैं इसे पता सब को है कौन कौन पीते है एक वैक्ती मेरे पास आया कहने लगा मैं 40 साल से बीडी पीता हूँ बड़ा मुश्किल है मेरा बीडी छोड़ना मेरी तो सुबह भी बीडी से होती है और रात को भी बीडी पीता रहता हूँ मेरा तो जीवन ही मेरी तो सांस ही बीडी है मैं बीडी नहीं छोड़ सकता मैंने उसे कहा कि भाई तुम बीडी छोड़ सकते हो मैं एक मिन्ट में तुम्हारी बीडी छोड़ा सकता हूँ कहने लगा एक मिन्ट में कैसे छोड़ाओगे मैं कै मैं मान लो आपके सामने वीडी भी रखूँ और साथ में सिगरेट भी रखूँ तो किस चीज को उठाओगे कहता जी सिगरेट को उठाओओंगा उसमें जदा नशा है मैं तो बिडी के विना रहे नहीं सकता मतलब अगर तुम्हे उससे ज्यादा नशा मिल जाए उससे बडिया वाली चीज मिल जाए तो तुम बीड़ी छोड़ दो रहे अगर सिगरेट की जगए मैं तुमें उससे बड़िया वाली चीज रख दू मौन बो कोई और तो तुम सिगरेट के बजाए वो लेने लग जाओगे अब प्रश्म ये उठता है कि बीडी क्या हमें देती है बीडी क्या हमारी रुकैर्मेंट है क्या बीडी हमारी जरूरत है या बीडी पीने के बाद जो मिलता है वो हमारी जरूरत है बीडी पीने के बाद क्या फील होता है लोगों को थोड़ी सी खुशी थोड़ा सा अच्छा फील होता है थोड़ी से देर के लिए शांत हो जाते हैं जब तक पी रहे हैं तब तक ही पर्मानेंट नी तो हमारी रुकायरमेंट खुशी है शांती है और अच्छा फील करना ये ह हमारी जुरूरत है बीडी सिगरेट हमारी जुरूरत नहीं है हमने अपनी जुरूरत को पूरा करने के लिए ये घटिया वाली चीज को साधना बना लिया कि हम बीडी से खुशी ढूंदेंगे बीडी से शांती ढूंदेंगे नहीं अगर आपको इससे बढ़िया वाली चीज मिल जाए तो फिर आप ये नशा करोगे क्यों मैंने कहा कि एक नशा है बरबादी का और एक नशा ऐसा है जो आपको अबाद कर सकता है आगे ले जा सकता है वो नशा है अच्छे काम करने का उसे कहते हैं नाराइनी नशा दूसरों की मदद करने का भगवान से बातें करने का उसकी भक्ती करने का उससे प्रेम करने का आप वो नशा अपने जीवन में लाओ दूसरे नकली नशे करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी जीवन भी सुधर जाएगा फैमिली भी अच्छी हो जाएगी सब कुछ अच्छा हो जाएगा नकली नशे के गुलाम बनने की जरूरत नहीं तोंकि उससे आपको टेंप्रेरी खुशी मिलती है और अच्छे काम करने से पर्मानेट खुशी मिलेगी सदाकाल की खुशी मिलेगी इसलिए कहते हैं सब नशों से उपर है नाराइनी नशा जो एक बार चड़ जाए रब का नशा जिसको हो जाता है अच्छे काम करने का नशा जिसे हो जाता है फिर दूसरे नशे की जरूरत रहेगी अभी आप नशे इसलिए करते हैं क्योंकि जीवन में आपने अपने को खाली रखा हुआ है जीवन में कोई लक्षय नहीं रखा कुछ करने का, कुछ बनने का अपनी जिम्मेवारियों को सही से निभाने का इसलिए खाली बन शैतान का घर अगर मन को समझा देंगे अब हम लोग आज तक नहीं नशा किया देखा भी नहीं होता क्या है नाम तो मैं इसलिए याद करके आया क्योंकि आपको सुनाने थे कि कौन-कौन से नशे होते है और नशा हम छुडा रहे हैं तो अच्छा काम कर रहे हैं हमारे चेहरे पर खुशी दिख रही है क्योंकि हम अच्छे तरफ लगें है तो एक नशा ये है अच्छाई की तरफ चलो वो नशा जीवन में लाओ परमात्मा से जुडो अध्यात्म को जीवन में स्थाम दो वो नशा लाओ दूसरे नशे की जरूरत ही नहीं रहेगी एक महिला मेरे पास आई अपने पती को लेकि उसके पती बस ड्राइवर थे तो कहने लगी ये मेरे पती ना रोज दारू पीते हैं और दारू पीके मुझे भी पीटते हैं मेरे तीन बेटियां हैं उनकी भी पिटाई करते हैं मैंने उसे अपने पास बुलाया मैं कहा भाईया शराब क्यों पीते हो कहता जी पीना तो मैं नहीं चाहता छोड़ना तो मैं चाहता हूँ लेकिन मेरे दोस्त मुझे पिला देते हैं मैं कहा दोस्त तेरे मुझे जबरदस्ती डालते हैं कहता है कि जबरदस्ती तो नहीं डालते पर दोस्ती निभाने के लिए मैं पी लेता हूँ मैंने उसे कहा एक बात से जो व्यक्ति आपको शराब पिला रहा है वो आपका दोस्त कैसे हो सकता है जो व्यक्ति आपको गल्ट रास्ते पे चला रहा है हैसला कर लो कि वो दोस्त है या दुश्मन है वो दोस्ती के भेश में दुश्मन छिपा हुआ है आप पैचान नहीं पारे तो ऐसे व्यक्ति से किनारा कर लो वो आपका दोस्त नहीं है दोस्तों मैं आपका बनके आया हूँ जो मैं आपको राय दे रहा हूँ कि मेरी दोस्ती के खातर आज पर बचन दे के जाओ मुझे कि आज से शराब नहीं पिऊंगा उस बैक्ती ने मुझे बचन दिया कि आज से नहीं पिऊंगा मैंने उसे और समझाया कि तुम गाड़ी चलाते हो इतना important काम है तुम्हारे पीछे कितने लोगों की जीवन जुड़ी हुई है तुम अगर श्राब पीके गाड़ी चलाओगे कितने लोगों को मारोगे और खुद को भी मारोगे तो उसकी पतनी कहने लगी ये पहले ही कई बार accident कर चुका है इसकी स फैमली की responsibility है तुमारे उपर तुम अगर श्राब पीओगे बच्चे क्या सिखेंगे लोग क्या कहेंगे ये किसकी बेटिया है उनको भी उसी नजर से देखा जाएगा आपके घर को अच्छे लोग तो आने वाले है नी श्राबी के घर कौन आएगा वही आएगा जो श्रा पमली का ध्यान दे रहे है कि मेरे भाई इस श्राब को छोड़ो और जो पैसे इसे बचते हैं अपने बच्चों को अच्छी सिक्षा दो अच्छे स्कूल में उनको दाखिल कराओ उनको योग्या बनाओ अच्छे संसकार दू नैंकर तुम्हारे से अच्छी तुम्हारी प तो उस वक्ति ने वचन दिया कि आज से मैं शराब नहीं प्यूंगा, तो मैं भी आज आपका दोस्त बनके आया हूं, तो आप इस बात को पका करो, कि आज से जो भी नशा मैं पूछाँगा निए, एक एक से कौन कौन सा नशा किसका है, लेकिन इतना कहूंगा कि जो भी नश आप करते हैं, उसको छोड़ने का मन ही मन संकलब करो, और मैं तरीके बताऊँगा अभी फोले टाइम में आपको नशे छोड़ने के लिए क्या करना चाहिए, एक बड़ी अच्छी पॉइम मैंने पड़ी थी जब मैं छोटा था, तू नहीं पीटा बीड़ी को, बीड़ी तुझ को पीती है, पीकर के ये भाई इस दुनिया में जीती है, इस बीड़ी के कई सबंधी और रिष्टेदार भी हैं, तमा, खांसी, टीवी, कैंसर इसके दामेदार भी हैं, आज तू इसका धुआ निकालेगा, कल ये तेरा धुआ निकालेगी, तेरे को बिस्तर पर हाट पहुंचाएगी, याद रखना, इसलिए मैंने आज ये पॉइम आपको सुनाई, कि आप भी याद रखना कि भोगों को हम भोगते नहीं हैं, वो हमको भोग रहे हैं, भुआ हमारा निकाला निकल रहा है, आदमी शराब ही नहीं पीता केबल, शराब के साथ-साथ वो अपनी मा की खुशी भी पीता है, अपने पिता की प्रतिष्ठा को भी पीता है, अपनी पतनी के स्कून को भी पीता है, और अपने बच्चों के सुनेरे भविश्या को भी घून पी-पी के पी जाता है, कितनों का जीवन वो नुकसान करता है, आप सोच सकते हैं, इसलिए क कहते हैं एक पल का नशा जीवन भर की सजा, एक पल का नशा जीवन भर की सजा, नशे की आदत कई बिमारियों को देती है दावत, अब नशे से कैसे मुक्त हों, पांच साथ आपको विधियां जल्दी जल्दी बताता हूं, कैसे नशे को छोड़े हैं, सबसे पहले तो आप मन में इस विचार को गंभीरता से लाएं कि नशा मुझे क्यों नहीं करना चाहिए, अपने मन में गंभीरता से सोचें कि इस नशे के कारण मेरी को कितने नुकसान हुए हैं, कितनी तबाही, कितना सरवनाश ये नशा कर रहा है, इसकी बज़ा से मेरे नशा अब नहीं छोड़ना चाहिए, मन को कह दिजिए कि अब मुझे इससे छोड़ना ही है, मन में ठान लिजिए, कि अब नशे की गुलामी नहीं होगी, बहुत हो गया, बहुत हो गया नुकसान, अब मुझे अपना जीवन सही तरीके से गुजारना है, अब मैं ये जब आपको पता है न, धुवा निकलता है जब घर में कहीं आग लगाएं, पीचन होते थे पहले, तो छट पे पूरा काली पर्त जम जाती थी, काली लार जम जातार जम जाती थी, वो काले हो जाते, ऐसे ही हमारे फेपडे, वही पर्त हमारे फेपडों में जमेगी, अच् देखो, छोड़ दी न, मतलब आदमी अगर चाहे, तो एक मिंट भी नहीं लगता छोड़ने में, बस संकलब की देरी है, कि उनको पता चला कि खतम हो गया, खतम बुमारे उमर जाओंगा, तो एकदम बेराग आया, एकदम छोड़ दिया, तो वही आप मन में ठान दीजिए कि वही काली परत आपकी सांस की नलिकाओं में भी जारी है, स्वसंद जो नलिकाओं हैं, पिल्कुल बारीक सी होती है, जिसे हम सांस लेते हैं, बड़ी संकिरिन होती है, अगर उसमें वो परत जम गई, काली परत धुए की, कोईले की, तो आपका सांस लेना दुरलब हो जा और कैंसर ऐसी बिमारी है बचना कोई मुश्किल ही मुश्किल है किडिनी खराब हो जाए 35 लाख लगते हैं बदलने में और फिर भी सही नहीं होता सिस्टम हार्ट में गड़बड हो जाए हार्ट की लगता है तब बाइपास सर्जरी होती है या अर्टरी ब्लॉग खुलती है कितने नुकसान इनकी बज़ा से होते हैं आप तभी सोचो तो सही और फिर जो बॉड़ी डेमेज हो जाए ना ऑपरेशन से ठीक होती है जो लोग तमाकू खाते हैं जर्दा और तमाकू और ये क्या था तिसरा गुटका इनके जबड़े लौक हो जाते हैं पता है आपको द जो भी खाते हैं उटका दीरे दीरे तीन ऊबियां जाएंगी फिर दोघी जापाएंगी फिर एक भी निजा पाएगी और एक स्टेज आएगी खाना भी अंदर निह जा पाता सारा मू शड़ जाता है और चार तुरा के कैंसर हो जाते हैं जीक का गालों का जबड़े का अच्छा यह आपने देखा हुआ है देखो एसे डालते हैं और दान्त सारे खराब दान्त पिले पड़ जाएंगे मूँ से समेल आएगी अच्छा आदमीं कोई उसे बात नहीं करेगा अब आप सोचिए अब मेरे से देखिए इदर सबको अनुभव है अपने क्या क्या जो करते हैं या नहीं करते लेकिन अब अगर छोड़ना है तो पका इरादा लाइए सबसे बड़ी बात अगर आप मन में ठान लेते हैं तो कुछ भी इंपॉसिबल नहीं होता भाई जी सब इदर अब काम की चीज़ बता रहा हूँ आपको अगर हम ठान लें मन में निश्चय कर लें कि मुझे अब ये आज से छोड़ना है अपना मन मजबूत बनाएए नशा व्यक्ति तभी नहीं छोड़ पाता जो कहते हैं जी हमें तलब उठती है छोड़ना तो चाहते हैं शराब छोड़ना तो चाहते हैं गुटका पर बार बार इच्छा होती है कारण ये है मन कमजोर है अब मन को मजबूत बनाना है मांसिक मजबूति लानी है और इनर ए meditation हम आपको बताएंगे कि मन कैसे powerful बनता है वो spirituality का विशह है जो आपको हम बड़ी अच्छी तरह से समझाएंगे और इच्छा शक्ती में है willpower जब आपके अंदर इच्छा शक्ती आ गई परवल, दिड़, यह मुझे करना है, हो जाएगा मेरे पापा चेन समोकर थे, शराब भी पीते थे 93 के, 93 में अचानक ब्रमा कुमारीज में जाने लगे जिस दिन गए उसी दिन से छोड़ दिया संकलब कर लिया कि मैं अब आश्रम जा रहा हूँ अब मुझे अच्छा इंसान बनना है तो आज से मैं नहीं पीऊंगा एक सेकिंड लगा छोड़ने में, जो रोज पीते थे और जो दोस्त बने के घुमते थे न, एक भी नहीं नचराने जानी पता चला, यह तो शराब के दोस्त है असली एक भी नहीं उनके जब तक शराब पीऊगे तब तक दोस्त है नहीं, तो वो दोस्त है मतलब के यार जिसमें कहते हैं तीसरी, चौथी चीज़ आपने करनी है बुरे संग से प्रहेज संग में आके आदमी बिगड जाता है तो उन लोगों का संग ना कीजिए जो आपको गल्थ रास्ते पे चलाते हो, और जो खुद इन चीजों के शिकार हो वो अच्छे दोस्त नहीं है पहचानिये, वो दुश्मन है वो रावन थे हैं रावन पर बड़िया सुनहरा रूप लेके आ रहे हैं सादू का रूप लेके और आप धोखा खा जाएंगे तो सारी उमर्ष सीता की तरह शोक वाटिका में रहना पड़ेगा शोक समझते हैं न? दुख, दर्द उसमें रहना पड़ेगा इसलिए अच्छे लोगों की संगत कीजिए हम आपको कहते हैं कि आपके आसपास ब्रमा कुमारी आश्रम है वहाँ जाए वहाँ जाने से क्या फैदा होगा वहाँ अच्छे लोग मिलते हैं वहाँ जाने वाले सभी अच्छे लोग हैं धर्म को मानने वाले धर्म को जीवन में लाने वाले उनके संग में रहेंगे तो आपको इच्छा ही नहीं होगी अब ही आप उन लोगों का संग कर रहे हैं जो खराब लोग हैं उस संगत से निकल के अच्छे लोगों का संग कीजिए मन को खाली ना रखिए और व्यस्त रहिए कुछ ना कुछ करते रहिए पीछे, जीवन का लक्षे रखिए, पर्पस डिसाइड कीजिए, मुझे करना क्या है, खाली मन शातान का घर है, सपने देखिए, कुछ बनने के, कुछ करने के, अपने परिवार के लिए कुछ कहिए, उसमें टाइम बीजिए, अकेले रहेंगे, कुछ करेंगे नहीं, के लिए नशे चलते रहेंगे, और कुछ घरेलू नुसके भी आप अपना सकते हैं, कई नुसका बता देता हूं, सिंपल सा है, आपके घर में एक ऐसी चीज है, जो कहीं पर भी मिलती है, और सब आप उसको जानते पहचानते हैं, और काभी मातरा में मिलती है, वो है एक अदरक को लीजिए, उसके छोटे-छोटे टुकडे कर लीजिए, उन टुकडों के उपर नमक, कला नमक और निम्बू निचोड के, उनको धूप में सूखने डाल दीजिए, जब उनका पानी सूख जाए, उन छोटे-छोटे टुकडों को अपनी जेम में रखिए, जब आ देना और अदरक ऐसी चीज है स्वेरे से डालोगे शांपन कुछते रहोगे थोड़ा थोड़ा रस्त निकलता रहेगा पर खतन नहीं होगा और इसके पीछे कारण है कि अदरक से सलफर निकलता है और यह लोग कहते हैं कि जब नशा वेक्टी करता है जब उसको इच्छा होत वो आपकी लार में मिक्स होके आपके बलड में चला जाएगा तो वो कुछ हद तक आपको नशे से दूर रखने की कोशिश करेगा लेकिन सबसे ज़्यादा जुरूरी तो मन का ही है मन को मजबूत बनाना है और मैंने कहा नशा वही करता है जो अंदर से खुश नहीं है जो अंदर से खाली है जो अंदर से परेशान है टैंशन में है इसलिए जीवन में आधात्मिक्ता को लाइए अच्छाई के रास्ते पे चलिए तभी खुशी मिलती है खुशी अच्छे काम करने से मिलती है खुशी के लिए मन में अच्छे विचार लाने पड़ते हैं प्योर अपने शवद भी मिठे रखने पड़ते हैं, लोगों का भला भी करना पड़ता है, कभी खुशी के उपर आपको हम लेक्चर देंगे, कैसे happiness जीवन में आती है, कैसे mind positive बनता है, आज हम खुशी इसलिए निये, कहीं इच्छाओं के गुलाम है, कहीं दूसरों से तुलना कर ये आगे निकल गया मैं पीछे नहीं, अपनी जरनी असर की, किसी से कोई तुलना नहीं, इच्छाओं के गुलाम नहीं बनना, जो मिला है, जो प्रयापत है, हमें याद रखना, वो प्रयापत है, वो sufficient है, भगवान ने आपको बहुत कुछ दिया है, खुश रहो, भगवा तुन्हें बहुत कुछ दिया, ये नहीं कहना कि तुन्हें ये नहीं दिया, तुन्हें वो नहीं दिया, उसको इतना दे दिया, मेरे को कुछ दिया ही, दूसरे को नहीं देखना, दूसरे की ठाली में नहीं देखना लगवाई, हम क्या करते हैं, जो मिला है, उसका अनंद लेते हैं और जो नहीं मिला है उसकी तरफ देखते रहते हैं हमारे मूँ में कितने दांत हैं 32 कभी ध्यानी नहीं देते हैं 32 और आज अगर दॉक्टर निकाल दे एक दांत तो सारी राज जीब उसको टटोलेगी न जो निकला हुआ है वहीं जीब जाएगी बतलग खाली जग में जा रही है क्योंकि हमारी आदत हो गई है जो है उसको नहीं देखते जो नहीं है उसकी तरफ देखते हैं इसलिए दुखी है बहुत से कारण है दुख के और बहुत से तरीके में आपको बता सकता हूँ खुश रहने के सब की अच्छाइयां देखिए सब की महिमा कीजि शुक्रिया कीजिए, सब का शुक्रिया कीजिए, सब अच्छे हैं, हमारी कंपनी भी अच्छी है, हमारे साथी भी अच्छे हैं, जो साथ में गाड़ी चला रहे हैं, अगर गाड़ी ना चलाए उन पर गुसा नहीं करना, क्यों नहीं करना गुसा, क्योंकि वो अच्छे हैं, कोशनानी किसी को आण कोशते रहते हैं डाड़ी चलाते चलाते कई लोग सबका अपना अपना रोल है जिसको जैसे आती है चलारा है और गुस्सा तो करना ही नहीं है गुस्से का मतलब है दूसरे की गल्ती की सजा खुद को देना गल्ती वो कर रहा है ड्राइविंग वो ठीक नहीं कर रहा है चला हमरे बीपी हमारा बढ़ रहा है जादा ही कर लेगे तो हार्ट अटैक भी हो सकता है गुस्से से बड़े नुकसान होते हैं गुस्से से भी 14 किसम की बिमारियां हमारे शरीर में पैदा होती है जैसे टेंशन से होती है नशे से तो पूरा खत्म ही हो जाता है पर गुस्से और टेंशन से भी बिमारियां पैदा होती है इसलिए गुस्सा करना समझदारी नहीं है एंगर इस वन वर्ड अवे प्रॉम डेंजर डेंजर में अगर, एंगर में अगर क्या लगा दे डी लगा दे तो क्या बन जाएगा डेंजर, उसे बड़ा बड़ा डेंजर वाला आदमी होता है पर सबसे ज़्यादा डेंजर वो अपने लिए ही होता है गुस्से के बजाए तर्स करना लोगों के उपर बेचारे इनको पता नहीं कोई बात नहीं, नहीं ड्राइबर होगा ति छोड़के आप चांत तो हो जाया करूं, घर में भी किसी के उपर गुषा नहीं करना है, आपको आपके उपर कोई गुषा करे तो अच्छा लगता है, अच्छा लगता है कोई आपसे गुस्षे से काम करा है तो अच्छा लगता है या प्यार से बोले तो अच्छा लगता है और जब हमने किसी से कराना हो तो देखदम गुसे में आ जाते कहते लाता हुए भूल बातों उजे नहीं मानते बताता हूँ इसको इसका दिमाल ठेगाने लगा दूगा एक दिम में ट्रेन में सफर कर रहा था कुछ एक बात हुए एक आत्मी पड़ा पड़ लड़ने गया कहता राजपूत हूँ मैं नहीं सुनता तो लड़ने लग गया भाई फेर में लड़ने लग गया तो वो समझदारी थोड़ी नहीं है तो गुसे को छोड़ना है शांती का जीवन जीना है और कभी टाइम लगे आपको तो ब्रह्मा कुमारी आश्रम में आके मेडिटेशन सीखिए ध्यान लगाना सीखिए इश्वर की संगत कीजिए प्रमात्मा की संगत उसके संग में सब तर जाते हैं और इनसानों के संगत में डूबने वाला ही काम है तो कि इंसान उतने अच्छे नहीं है इसलिए भगवान को अपने जीवन में स्थान दीजिए मेडिटेशन को लाइए अच्छे काम कीजिए और नशों को तौबा तौबा कीजिए और पक्का कर लिजिए ये नशे हमारी तबाही का कारण है और आज से हम संकलप लेंगे मेज़े अगर अपना दोस्त मामते हैं तो आज ये संकलप ये वचन मुझे दिजिए कि हम जो भी एक नशाज कर रहे हैं वो हमने छोड़ना है संकलप कर लिया तो आज ही छूट जाएगा Thank you very much Om Shanti Om Shanti Om Shanti आजनी और कान्माईजी का बहुत बहुत दिन्यवाद जिनोंने हमें नशे से होने वाले बहुत सारे मुसान बताए और हमें ये प्रेड़ना भी दे कि हम नशे को अगर छोड़ना चाहे तो सरफ हमें द्रड संकल के आवशकता है अपने मन के अदर डर संकलब कर लिया कि हमें इस चीज को छोड़ना है और हम उस चीज को एक सेकंड में छोड़ से होने हैं अब मैं आपको नशे से होने वाले प्रेंटी कल के दो अनुगों मताती है दो-दो मिनट के और एक जोग है अभी ये भीया जो आपके सामने खड़े हैं इनके जीजाजी अभी बिमार हुए तो हमारे आश्रूं का उदगाट अथा तब वो हमारे पास आए थे तो वो गुटका खाते थे मैंने उनको का भाई साब आज आप यहां आए हो आपके जीजाए है उपकी चार शारी है वो भी ब्रमाभुमारी है मेरे जैसे तो मैंने का आपका पूरा परिवार देखो इस संस्था में आता है आप यहाओ और इस खुटके को छोड़ो तो आपका जीवत अच्छा ओदेगा कोले नहीं नहीं यह कुछ नहीं होता है सारी दुनिया खाती है मैं भी खाता हूं तो क्या बड़ी बात है आज आप मानेंगे नहीं इस खुटके का इतना एफेक्ट नहीं कि आज वैसे मैं 100 स्वीटल में एक्विट है कि बीमारिया हो गए किड्निये वह बहुत सारी हालत खराब हो गए तो प्रक्टी करते हैं और दूसरा भी कली में यूटूब पे छोटी सी कहानी सुम रहे थी कि एक बच्छा था छोटा उसकी बहुत इच्छा थी कि मैं पढ़ ली कि बहुत अच्छा व्यक्ती बहुत इसे दैसे करके उसको पढःाया और उसको बढ़ी उच्छी पढढ़ाई करहांने के लिए उसको गॉंम्बे कॉलेज में पिचा तो जब वहाँ साहने कहां कि अमधी बुरी संगत का बहुत लग चाता है उनिया के अंदर संग का रंग बहुत जयती लगता है और किसी कि सं जरस का लग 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 गया को धीरे दीरे जरस को इतनी आदत हो गई कि वह उसके मिना रह ने सकता था अब परीवार वाले जैसे करके पैसे बैसने थे वह पैसों से उसको उसको भी ले पाती थी स्कूल की पीस बढ़नी है, वो सोस्ता था कि आप क्या किया जाए, पैसा आ रही नहीं है, अब आदत तो छूटती नहीं, तो एक बार वो अपने परिवार में रहे, यह कहानी नहीं है, हकीकत की गंड़ा सोना रहे हूं आपको, वो अपने परिवार में आया मिलने के लिए, उसने पने माता पीता को का भई मुझे पैसे चाहिए, उनों ने का भई हम तो जैसे तैसे करके आपको देते, अब क्या खरें, आप विश्वास नहीं करेंगे, उसने पैसा नम मिनने के कारण, वो नश्य की लथ पूरी नम होने के कारण, उसने अपने ही घरणवालों को, पाँच लोगों को खाने में जहर डालके मार दिया हो, तो उसमें से क्या हुआ, जो पाँच लोगों को जहर डालके मारा, तो उसमें से चार मर गए, एक बच्च के है, तो उसको दूसरे तरीके से मार, और वो बच्चा आज जेल के अंधर है, आज वो बच्चा जेल के अं हमारा घर, हमारा गाव, हमारा शेहर, हमारा देश हखो बरबाद कर दी। हमारी संस्ता के अंदर एक माता आई थी, तो ले दिनी, मैंने सुनाए में आपको अच्छा ग्यान देते हो, तो इसको ग्यान सुनाए है, विडी पीती थी। मांनों की नीव दो बच्चे थे और वो इतनी गरीब थी कि लोगों की घरों में काम कर्फिन बच्चों की परवरिश करती थे लिकिन पीडी की ऐसी आतत कि जो पीडमा की आटा लाती थी ना उस आटे को भी बेच के वो पीडी भी थी आज लोगों की इसी हालत हो गई है कि नशे को पूरा करने के लिए अपने बच्चों का भविष्य भी दाव पर लगा लेते हैं तो हम ऐसे नहीं सोचें कि नशा बहुत अच्छी चीश है नशे से बहुत मुसार होती है नशे के तारट ही कैंपनी के जो कहीं पर भी प्रिछा ओचे पर लिजह दो estiž हए बिष्य भरत के अंदर आप सब जगें तो कहीं पर भी ही दूप लेते हैं सब कुछ दे से घ्रिशा न वहले हैं कभाईसा और द्स से आयाये थे निवारे पास टिरी तो हमारे हाथों में पढ़ है, लेकिन नशे के कारण हम उस पूरी को भूल ज COR Wesley Manors को ही भूल जाते हैं, आज इस कूल में पढ़ाने वाले टीचर, जो खूद बच्चों को पढ़ा रहे हैं लेकिए वह पूं मूँ हमें डूज़के चबाँ अब और जो टीचर फुद गुटका हा रहा है, तो बच्चों को क्या शिक्षा देगी। तो उनके अदर या है। पीगरी तो लेगी, टीचर तो बन गे, आज डॉक्टर हैं, बड़े-बड़े, डॉक्टर भी करते हैं। तो इसलिए ये नशा कोई अच्छी चीन नहीं है, इस नशे को अगर आप छोड़ोगे, तो बहुत अच्छे इंसान बनोगे, और उससे सरफ आप ही नहीं, आपके हथजारों लोगों को बहुत फायता होगा, उनको भी घर परिवारों में सुक शान्ती रेती है। और भृँत सारे ऐसे एक्सांबल हो तो हमारी संस्था में आती हैं, और पूरे नशे को भी छोड़ देते हैं। और पूरे घर परिवार में सुक शान्ति हो जाती है। आप सभी में हमारे भाई हो, परबिता परमात्मा की संतान हो, हम सभी में आपका भला चाते हैं, भाई साब इतनी दूर से आए हैं, आप सब को समझाने के लिए, आप सभी अपने ही स्थान पर खड़े होंगे, और दिल से जो भी आप नशा छोड़ना चाते हैं, हाथ आगे क करके संकल करेंगे, उस बरमात्मा के आगे प्रतिया करेंगे, कि आज से हम ये नशा नहीं करेंगे।